Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे आईटीसी लिमिटेड के बारे में। तो यहाँ पे पहले हम लोग देख लेते हैं कंपनी के हाईलाइट्स, फिर आते हैं चार्ट पर, डिसाइड करते हैं कि किन लेवल्स पे बाय करके यहाँ पे क्या टारगेट लिया जा सकते हैं और हमारा प्लान ऑफ एक्शन यहाँ पे फिलहाल क्या होना चाहिए। मार्केट कैप वाइज देखा जाए तो यहाँ पे मार्केट कैप एक लार्ज कैप कंपनी है। स्टॉक की पीई देखी जाए तो यहाँ पे एक्जैक्टली इंडस्ट्री के पीई से कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे सिगरेट की कंपनीज या उसके कह सकते हो इनके पीयर्स दिया है बेसिकली। और यहाँ पे सिर्फ सिगरेट के बिजनेस में आईटीसी नहीं है, यहाँ पे होटल्स हो गया, पेपर्स हो गया, कार्डबोर्ड्स हो गए, पैकेजिंग हो गया, अदर एफएमसीजी बिजनेसेस हो गए, तो वो सारे मतलब बिजनेसेस में भी है यहाँ पे। तो उस हिसाब से देखा जाए तो एग्जैक्टली स्टॉक के पी यहाँ पे इंडस्ट्री के पी से मैच नहीं की जा सकती। खास करके अगर इसको कंपेयर करता मतलब नेस्ले और ब्रिटानिया से भी एग्जैक्टली नहीं कंपेयर कर सकता है, तो थोड़ा सा यहाँ पे कह सकते हो कि एग्जैक्टली इंडस्ट्री से कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए लॉन्ग टर्म प्रॉफिट ग्रोथ के हिसाब से अगर इसको हम लोग कंपेयर करें, जैसे कि पाँच साल के प्रॉफिट मतलब पाँच ईयर के प्रॉफिट ग्रोथ से देखा जाए तो यहाँ पे स्टॉक की पी थोड़ी सी सही सवाल, सला, सही सलामत देखने के लिए मिल रही है, क्योंकि एफएमसीजी में थोड़ा सा ज़्यादा ही यहाँ पे आप लोगों को मार्जिन देखने के लिए मिलती है पी और प्रॉफिट ग्रोथ के अंदर। उस हिसाब से देखोगे तो ठीक ठाक है। यहाँ पे रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे देखने को देखी जाए तो यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा एक अच्छा खासा हम लोग को दोनों ही फिगर्स देखने को मिल रहा है। सेल्स ग्रोथ तीन साल के सात परसेंट ऑलमोस्ट फ्लैट है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं है, ना ही बहुत ज़्यादा आप लोग को रिटर्न देगी। एक तरह से यही चीज़ कह सकते हैं कि एक तरह से ये पोर्टफोलियो स्टॉक्स बनते हैं सारे, मतलब धीमे धीमे आप लोग का पोर्टफोलियो बना के रखता है। आप लोग के पोर्टफोलियो में बहुत ज़्यादा तेजी से कभी आप लोग ये नहीं देखोगे कि अचानक से साठ परसेंट सत्तर परसेंट डाउन हो गया, अगर ऐसी कंपनीज आपके पोर्टफोलियो में है, क्योंकि ये इकट्ठा बहुत ज़्यादा तेज़ी से नहीं भागती हैं, ये धीमे धीमे चलती रहती हैं और अपने अर्निंग्स के आसपास ही रहती है। मतलब जितनी अर्निंग्स बढ़ेंगी उतनी ज़्यादा आपकी कह सकते हो कि स्टॉक प्राइस में भी इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट आता है। तो ये चीज़ आप लोग को देखना होगा कि कंपनी धीमे धीमे चलती है, तो उसको अगर आप लोग पोर्टफोलियो बैलेंसिंग वाली कोई कंपनी ढूंढना चाहते हो तो एफएमसीजी में आईटीसी एक कंपनी हो सकती है आपके लिए। नेट प्रॉफिट मार्जिन देखा जाए तो यहाँ पे पच्चीस परसेंट के आसपास का मार्जिन है। बहुत सारे इसके अंदर बिजनेसेस हैं, इसलिए यहाँ पे पच्चीस परसेंट का मिल रहा है। नहीं तो बाकी एफएमसीजी, ब्रिटानिया और नेस्ले को अगर कंपेयर करोगे तो वहाँ पे पंद्रह चौदह या मतलब पंद्रह के नीचे ही रहती है ऑलमोस्ट, ऐसा कह सकते हो। तो यहाँ पे और सारे बिजनेसेस हैं, इसलिए मार्जिन थोड़ा सा आप लोग को बढ़ा हुआ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। डेट देखा जाए कंपनी के हिसाब से बहुत कम डेट है और रिजर्व इन्होंने अच्छा खासा मेंटेन करके रखा है। प्रॉफिट एंड लॉस में अगर यहाँ पे मार्च दो हज़ार बाईस के अगर कंपेयर की जाए ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ से, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि रिजल्ट में एक थोड़ा सा यहाँ पे मार्च क्वार्टर में थोड़ा सा मतलब पॉजिटिव रिजल्ट ही एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा होगा या कम ये नहीं बताया जा सकता, लेकिन अभी आज ही के दिन अगर देखे हो तो नेस्ले का रिजल्ट आया, वो एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा आया, तो वहाँ पे चौबीस percent sales growth year on year बढ़ी है। तो कुछ ऐसा यहाँ पे भी हम लोग देख सकते हैं, ऐसा ही कुछ हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। ऑल्दो होटल्स बिजनेस अभी ये नहीं पता कि होटल बिजनेस चल रहे हैं कि नहीं है, तो वो थोड़ा सा यहाँ पे एक ड्रैग डाउन कर सकता है, तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा। और एक्सपेक्टेशन से कम रिजल्ट आए तो आप लोग को पता है कि आप लोग जो पहले से स्विंग ट्रेड लिया, जैसे कि पिछले बार हमने डिस्कस किया था कि यहाँ पे ट्रेड ली जा सकती है, कुछ लोग लिए भी होंगे तो उनके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है अगर रिजल्ट एक्सपेक्टेशन से कम आया तो। यहाँ पे बाकी नेट प्रॉफिट देखा जाए तो नेट प्रॉफिट के अंदर भी एक अपसाइड हम लोग को देखते हुए मिल रहा है।
बाकी शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में प्रमोटर्स की होल्डिंग नहीं है, मेजरली यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस की होल्डिंग आप लोग को देखने के लिए मिलेगी। बाकी यहाँ पे गवर्नमेंट की होल्डिंग 0.04% है और पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे 14% के आसपास है। अब आते हैं चार्ट पे। चार्ट पे देखो पिछले बार हमने डिस्कस किया था कि अगर इसके ऊपर इसके ऊपर निकलता है स्टॉक तो यहाँ पे हम लोग ले सकते हैं एक ट्रेड। टारगेट 14-15% या 10-15% के आसपास हम लोग लिए थे। अभी फिलहाल देखा जाए तो यहाँ से हम लोग को 6% का टारगेट ऑलरेडी मिल चुका है। फर्दर अगर देखें तो यहाँ तक का टारगेट हम लोग और ले सकते हैं 423 या 425 तक का। लेकिन अगर यहाँ से देखा जाए तो इससे ज़्यादा टारगेट लेने में फिर हम लोग को यहाँ पे रिस्क होगा, क्योंकि यहाँ तक अभी रिजल्ट भी आने वाला है इसका, और रिजल्ट आने में एक भी दिन का अगर देखो रेड कैंडल बड़ी बन गई तो हम लोग का प्रॉफिट अच्छा खासा यहाँ से मार्केट से जा सकता है। तो आप लोग को मतलब जो पहले से ट्रेड लेके रखे हो उनको थोड़ा सा पोजीशन अब अपनी ढंग से और मेंटेन करके रखनी होगी। मतलब रिजल्ट आने वाला हो, अगर आने वाला है चेक कर लेना आप लोग, रिजल्ट आने वाला है एक बार चेक ही कर लेते हैं, अगर देख लेते हैं अभी अनाउंस हुआ है कि नहीं, ये चीज़ हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे स्क्रीनर पे जाओगे, अपकमिंग रिजल्ट्स में यहाँ पे जाओगे, आईटीसी लिमिटेड लिख दोगे तो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा आने वाला है कि नहीं। अभी अनाउंस नहीं हुआ है तो देखो अभी अनाउंस नहीं हुआ तो थोड़ा सा अभी यहाँ पे टाइम है, उस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ तक का टारगेट लेके आप लोग 423 का यहाँ पे आप लोग टारगेट लेके देख सकते हो। अगर यहाँ तक टारगेट मिल जाता है एक बार को तो यहाँ पे बुक करके निकल जाना, नहीं तो बाकी जो लॉन्ग टर्म के लिए पोर्टफोलियो में रखा हुआ उनको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। उनको क्वार्टरली रिजल्ट से तो खास करके कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। क्वार्टरली रिजल्ट आप लोग का आता रहेगा, बस इतना देखना है कि कंपनी कुछ खराब ना कर रही हो, और बड़ी कंपनी अभी ऐसे कुछ खराब करेगी तो पहले ही न्यूज़ में आ जाएगी, उसकी भी चिंता आपको करने की ज़रूरत नहीं है। खराब मतलब मैनेजमेंट में कोई इश्यूज वगैरह हो जाए तो वो सारी अभी कोई दिक्कत नहीं है। तो बेसिकली आप लोग अपने पोर्टफोलियो में बना के रख सकते हो। जो स्विंग ट्रेड लिया है बस उनको दिक्कत है कि यहाँ पे रिजल्ट अगर आया तो वहाँ पे तब थोड़ी सी हम लोग को दिक्कत हो सकती है उस केस के अंदर, जो कि अभी फिलहाल अभी अपकमिंग रिजल्ट्स में नहीं दिखा रहा है ना। तो देखेंगे जो होगा आप लोग को फर्दर अपडेट करेंगे। तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबा देना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.